नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल, आपका बहुत बहुत स्वागत है Namo Technician के एक और नए वीडियो में। दोस्तों ये हमारा engineering drawing का सेकंड वीडियो है। इससे पहले एक वीडियो अपलोड हो चुका है जिसमें हम लोगों ने डायमेंशनिंग के बारे में पढ़ा था। उसमें एक क्वेश्चन को हमने सॉल्व किया था जो पिछले साल आ चुका है, और आज और एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे जो पिछले साल आ चुका है। दोस्तों इसमें हम लोग Four Centre Method से इलिप्स बनाना सीखेंगे जिसका मेजर एक्सिस 100 mm है और माइनर एक्सिस 50 mm है। मेजर एक्सिस क्या होता है दोस्तों, इलिप्स हमारा इस तरह से अंडाकार होता है जिसका ये क्या है, ये मेजर एक्सिस होगा और ये माइनर एक्सिस। मेजर एक्सिस यानी जो बड़ा एक्सिस होगा वो मेजर एक्सिस होगा और जो छोटा एक्सिस होगा ये माइनर एक्सिस होगा। तो चलिए इसको हम लोग ड्रॉ करना सीखते हैं। सबसे पहले हमें करना क्या है, ए बी लाइन है ना, एक लाइन ड्रॉ करना है 100 mm का। मेजर एक्सिस कितना है, 100 mm, तो हमें 100 mm का एक लाइन ड्रॉ करना होगा। ठीक है, तो एक लाइन हम लोगों ने ड्रॉ कर लिया है। अब करना क्या है, देखिए अब इस लाइन को बाइसेक्ट करना है। बाइसेक्ट करने का प्रोसेस क्या है, देखिए ए बी का आधा कितना होगा, 50 mm होगा। ए बी 100 है तो ए बी, ए बी का आधा कितना होगा, 50। हमें 50 से ज़्यादा डिस्टेंस लेना है, चाहे कितना भी ले, लेकिन हमें क्या करना है, 50 से ज़्यादा लेना है और 100 से कम लेना है, कोई भी डिस्टेंस। उसको लेने के बाद ए में रखना है, ऊपर एक आर्क ड्रॉ करना है, नीचे एक आर्क ड्रॉ करना है। उसी तरह से बी में रखना है, ऊपर एक आर्क ड्रॉ करना है, नीचे एक आर्क, आर्क ड्रॉ करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमें क्या है, दो पॉइंट मिल चुका है। इन दोनों पॉइंट को मिलाते हुए एक लाइन ड्रॉ करेंगे जो क्या करेगा, ए बी लाइन को इक्वली दो पार्ट में डिवाइड करेगा, इसी को बाइसेक्ट कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं ए बी लाइन को इक्वली दो पार्ट में डिवाइड कर दिए हैं। अब क्या है, देखिए इसको 25 25 mm लेंगे, ऊपर 25 होगा, नीचे 25 होगा। ठीक है, ऊपर 25 और नीचे 25 क्यों होगा दोस्तों, माइनर एक्सिस का डायमेंशन क्या है, माइनर एक्सिस 50 mm है, तो सेंटर से ऊपर 25 होगा और नीचे 25 होगा। ठीक है, देखिए इस पॉइंट का नेमिंग हम लोग कर देते हैं सी और इस पॉइंट का नेमिंग कर देते हैं डी। ठीक है, अच्छा धुंधला हो गया, नहीं दिख रहा, एक मिनट। ठीक है, ठीक है, तो सबसे पहले हमें ए बी लाइन ड्रॉ करना है, फिर इस लाइन को बाइसेक्ट करना है। ऊपर 25 होगा, नीचे 25 इसलिए होगा क्योंकि माइनर एक्सिस 50 mm है, मेजर एक्सिस 100 mm है, तो सेंटर से इधर 50 होगा और इधर 50 होगा। ठीक है, इस पॉइंट का नेमिंग हम लोग कर देते हैं ओ। अब क्या करना है, अब स्केल का यूज करके, है ना, अच्छा आप बोलोगे सर ये तो स्केल नहीं है, ये स्केल नहीं है, लेकिन हम लोग लाइन तो ड्रॉ कर सकते हैं ना। देखिए ए से हमें क्या करना है, सी तक एक लाइन ड्रॉ करना है। ठीक है, सॉरी, अच्छा हाँ सी तक लाइन ड्रॉ करना है, लेकिन ये लाइन क्या है, दूसरा जगह हो गया है ना। चलिए ए से कहाँ तक, सी तक लाइन ड्रॉ करना था। ठीक है, ये लाइन बेकार हो चुका है, इसको इरेज नहीं कर सकते हैं क्योंकि पेन से हम बना रहे हैं ना। तो इस लाइन को इग्नोर करना है, ए से सी तक एक लाइन ड्रॉ करना। अब करना क्या है देखिए, अब ए ओ के इक्वल हमें रेडियस सेट करना है कंपास में, यानी कितना होगा, ए ओ कितना होगा, 50 एम एम होगा, ठीक है। ओ में रखना है और ए से एक आर्क ड्रॉ करना है, ठीक है, एक आर्क ड्रॉ करना है और इस वर्टिकल लाइन को जहां पर ये इंटरसेक्ट करेगा इस पॉइंट का नेमिंग हम लोग कर देंगे ई, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या करना है, नेक्स्ट करना है सी से ई तक का आपको डिस्टेंस लेना है, सी से ई, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपास को सेट करना है सी से ई और
एसी लाइन को कट करना है। सी से ई तक का डिस्टेंस लेना है और एसी लाइन को कट करना है। उसके बाद इस पॉइंट का नेमिंग हम लोग दे देंगे एफ।
अब क्या करना है, अब ए एफ लाइन को बाइसेक्ट करना है। बाइसेक्ट मतलब आपको पता है दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करना है। उसके लिए क्या करना है, आधा से ज्यादा डिस्टेंस लेना है कंपास में, ठीक है। तो क्या करेंगे देखिए, ए में रखेंगे, है ना, और ए एफ का जो डिस्टेंस है, ठीक है, इसका आधा से ज्यादा हमें कंपास में सेट करना है। ए में रखना है, ऊपर एक आर्क ड्रॉ करना है, नीचे एक आर्क ड्रॉ करना है, फिर एफ में रखना है, फिर एफ में रखना है, ऊपर एक आर्क ड्रॉ करना है और नीचे एक आर्क ड्रॉ करना है। तो हमें फिर दो पॉइंट मिल जाएगा, ठीक है। इस दोनों पॉइंट को मिलाते हुए और एक लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है। और ये लाइन क्या करेगा, एसी लाइन को बाइसेक्ट करेगा। इस तरह से हमें क्या करना है, एक लाइन ड्रॉ करना है। ये देखिए लाइन ड्रॉ हो चुका है और ये हमारा ए एफ लाइन बाइसेक्ट हो चुका है। तो यहाँ पर करना क्या था, देखिए ये जो लाइन है इसको एक्सटेंड करते हुए लेके जाना है, ये जहां तक जाएगा और ये हमारा इस लाइन को, इस लाइन को कट करना चाहिए, यानी इंटरसेक्ट करना चाहिए। उसके लिए हमें क्या करना होगा, इस लाइन को थोड़ा सा एक्सटेंड करना होगा, ठीक है। तो देखिए इस लाइन को अगर एक्सटेंड करेंगे तो ये जो लाइन हम लोगों ने ड्रॉ किया है ये यहाँ पर इसको कट कर रहा है, यानी क्या होगा, देखिए इस पॉइंट का हम लोग नेमिंग दे देते हैं एच थ्री, ठीक है, एच थ्री नेमिंग कर देते हैं। एच थ्री क्यों करते हैं वो बाद में बताएंगे, है ना, कुछ भी कर सकते हैं, एच टू भी कर सकते हैं। देखिए और इस ये जो लाइन है मेजर एक्सिस को जहां कट कर रहा है इस पॉइंट को नेमिंग कर देंगे एच वन, ठीक है। अब क्या करना है, देखिए ओ से एच वन का जो डिस्टेंस है, ओ से एच वन का जो डिस्टेंस है इसी को कंपास में सेट करना है और इधर ट्रांसफर करना है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एच, एच टू हो जाएगा, ठीक है। और एच थ्री का जो डिस्टेंस है, है ना, ओ से, देखिए ओ से एच थ्री लेना है और इसी डिस्टेंस को ऊपर भी ट्रांसफर करना है, ठीक है। तो ऊपर हमें क्या करना होगा, इस लाइन को थोड़ा सा और एक्सटेंड करना होगा जिससे हमारा इंटरसेक्ट हो, ठीक है। तो ये हमारा जो, सॉरी, अच्छा ठीक है, ये लाइन थोड़ा सा जगह पर नहीं हुआ, ठीक है। तो ये जो लाइन है, है ना, देखिए इस पॉइंट का नाम हम लोग क्या कर देंगे, एच फोर। तो दोस्तों यहाँ पर जो क्वेश्चन आप देख सकते हैं, क्वेश्चन में क्या बोला गया, four centre method. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फोर सेंटर हमें मिल चुका है। एच वन एक सेंटर है, एच टू दो सेंटर है, एच थ्री तीसरा सेंटर और एच फोर ये चौथा सेंटर। तो इससे अब हम लोग एलिप्स को ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। अब करना क्या है, देखिए सबसे पहले है ना, ये H one, H four, H three, H two को आपस में मिला देना है, ठीक है। देखिए ये एच फोर है, एच फोर को क्या करना है, एच फोर और एच वन को मिला देते हैं, ठीक है। एच, एच फोर और एच वन को मिला दिए, है ना। अब क्या करना है, एच फोर और एच, एच टू को मिला देते हैं, एच फोर और एच टू को मिला देते हैं। फिर क्या करना है, एच थ्री और एच टू को मिलाना है, ठीक है। चारों सेंटर को आपस में मिला देना है। चलिए हो गया, है ना। अब क्या करना है, अब हमें इस सेंटर से एक क्या करना है, इलिप्स ड्रॉ करना है। अब देखिए ना, एच में रखेंगे, एच वन में रखेंगे, ए तक का डिस्टेंस लेंगे, ठीक है। एच वन में रखना है, ए तक का डिस्टेंस लेना है और एक आर्क ड्रॉ करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक आर्क ड्रॉ करेंगे इस तरह से, ठीक है। ये, ये दोनों लाइन, ये एक लाइन और ये एक लाइन, ये दोनों लाइन के बीच में होना चाहिए। उसी तरह से एच टू में रखना है और एच टू और बी का डिस्टेंस भी सेम होगा, एच टू बी और एच वन ए दोनों का डिस्टेंस सेम ही होगा, है ना। तो फिर इस तरह से रखना है और यहाँ पर भी हमें क्या करना है, एक आर्क ड्रॉ करना है। देखिए ये हमारा इतना हो गया। अब क्या करना है, अब ए थ्री एच थ्री में रखना है, ठीक है, एच थ्री में रखना है और जहां हम लोग एंड किए हैं इस आर्क को, ठीक है, यहाँ से अब हमें स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले कंपास को सेट कर लेते हैं, ठीक है। ये देखिए ना, अब यहाँ से, यहाँ से हमें क्या करना है, यहाँ से स्टार्ट करना है और ये अपने आप यहाँ जाके मिल जाएगा, ठीक है। ये हो गया, ठीक है। उसी तरह से अब क्या करना है, एच फोर में रखना है, ठीक है, एच फोर में रखना है और यहाँ से अब हम लोग ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो इस पेज को रोटेट कर लेते हैं, ठीक है। देखिए एच फोर में रखना है, है ना, एच फोर में रखना है और यहाँ से जब हम लोग ड्रॉ करेंगे तो ये ऑटोमेटिक इससे मिल जाएगा, है ना। तो दोस्तों इस तरह से एक इलिप्स बनाया जाता है Four Centre Method से। ठीक है, ये हमारा दूसरा वीडियो था। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। और अगर आप Supplementary एग्जाम में पास होना चाहते हैं, Engineering_drawing में पास होना चाहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।